How many, मतलब कितने, How many seconds in a minute, एक मिनट में कितने seconds होते हैं, 60 and no more in it, 60 और उससे ज्यादा नहीं, How many minutes in an hour, एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, 60 for son and sir, 60 minutes होते हैं, मतलब 60 minutes होते हैं एक घंटे में, उसमें धूब भी निकल आती है, and here meaning of shower is given, when it rains for a short time, जब बिल्कुल थोड़ी देर के लिए बारिश होते हैं, फिर धूब भी निकल आती है, How many hours in a day, अब एक दिन में कितने घंटे होते हैं, 24 for walk and play, 24 गंटे होते हैं, 7, काम करने के लिए और खेलने के लिए, How many days in a week, अब एक week में, मतलब एक सब्ता में कितने दिन होते हैं, 7, both to hear and speak, साथ दिन होते हैं, कुछ अपनी कहने के लिए, कुछ दूसरों की सुनने के लिए, How many weeks in a month, अब एक month में कितने weeks होते हैं, मतलब कितने सब्ता होते हैं, 4, one month में 4 weeks होते हैं, As the swift moon runs, swift means, meaning is given year, fast, मतलब, चांद जो है, वो आप भी देखते होंगे, students की पहले कम साइज में होता है, फिर धीरे धीरे बढ़ता है, तो वो एक month में चांद तेजी से आगे बढ़ता है, How many months in a year, अब एक साल में कितने month होते हैं, 12, the almanic makes clear, एक साल में 12 months होते हैं, मतलब एक साल में 12 महिने होते हैं, What is the meaning of almanic, a type of calendar, this is, तो यह हमें calendar देखते पता चल जाता है कि एक साल में 12 महिने होते हैं, How many years in an age, अब, मतलब किसी की उमज, तो वो कितने साल तक होता है, 100, sage the sage, sage मतलब एक a wise person, एक बुद्धिमान आदमी, तो यह कह रहा है कि इंसान लगभग 100 साल तक कोई-कोई जीते हैं, यह students, आपने भी सुना होगा, तो इसलिए age 100 years तक का दिया हुआ है, Now, how many ages in time, अब जो समय है, जो time है, उसकी उम्र क्या होती है, No one knows the rhyme, समय की कोई उम्र नहीं होती है, क्योंकि समय कभी खतम नहीं होता है, Here, students, you can see, in this poem, the speaker asks questions about time and answers them, इस poem में, जो speaker है, जो इस poem को कह रहे हैं, वो time के बारे में question पूछते हैं और उसका जवाब भी देते हैं, But, the speaker says, लेकिन फिर speaker कहते हैं, Know that no one can answer the last question, कि जो last question है, उसका answer कोई नहीं दे सकता है, How many ages in time, जो समय है, उसकी उम्र क्या होती है, This is because time is endless, क्योंकि जो समय है, वो कभी खतम नहीं होता है, It never stops, ना कभी खतम होता है और ना कभी रुखता है, So, this is your poem students, and this poem is written by Christina Rossetti, okay?